एक है झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेता, ये केंद्रीय प्रवक्ता हैं, कुछ भी बोलने में माहिर हैं। किसी भी नेता यानी बड़े नेता, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति या किसी भी तरह के हाई प्रोफाइल नेताओं के बारे में टीका टिप्पणी करने की इनकी पुरानी आदत है। दो दिन पहले झारखंड में जनजातीय गौरव महोत्सव का आयोजन किया गया। उस महोत्सव में प्रधानमंत्री NarendraModi ने 45 मिनट तक अपना भाषण दिया। उसके बाद से ये काफ़ी उद्वेलित हो गए और कहा कि प्रधानमंत्री के आने से ईडी और सीबीआई और रिचार्ज हो जाएगी। उन्होंने सीधे प्रधानमंत्री पर आरोप लगाया कि बिरसा मुंडा की धरती से आदिवासियों को प्रधानमंत्री ने बेवकूफ़ बनाया। यहाँ के कई महान विभूतियों का उन्होंने स्मरण नहीं किया, न तो सरना धर्म कोड लागू करने की घोषणा की, ज्वलंत मुद्दों पर किसी भी तरह की चर्चा नहीं की। इस तरह के तमाम आरोप उन्होंने प्रधानमंत्री पर लगाए और उन्होंने कहा कि यहाँ के लोगों को कोई भी व्यक्ति आकर डमरू बजाकर या किसी अन्य तरह की घोषणा करके बेवकूफ़ नहीं बना सकता। झारखंड के HemantSoren सरकार को अब प्रधानमंत्री भी डिस्टर्ब करना चाहते हैं। पहले सीबीआई लगाया, फिर ईडी लगाया और कई तरह के आरोप प्रत्यारोप उन्होंने लगाए। उन्होंने कहा कि जनजातीय दिवस के नाम पर भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू पिछले वर्ष आई थी, लेकिन उन्हें स्थापना दिवस के मौके पर आने नहीं दिया गया। अब खुद प्रधानमंत्री 2023 में आ गए और नया माइलस्टोन कायम करना चाहते हैं। एक तरह से पूरा सरकारी महकमा जो है 16 घंटे से अधिक समय तक प्रधानमंत्री की खातिरदारी में व्यस्त रहा, जिससे राज्य के लोगों को काफ़ी परेशानी हुई, ये उनका कथन है। अब उन्होंने एक और बड़ी बात कह दी कि विश्व के सबसे बड़े नेता ShibuSoren यानी झारखंड मुक्ति मोर्चा के सुप्रीमो को जनजातीय गौरव महोत्सव के दौरान PM के कार्यक्रम में नहीं बुलाया गया। यह भारतीय जनता पार्टी की सोची समझी साजिश का एक हिस्सा है। ShibuSoren राज्य के तीन बार मुख्यमंत्री रहे, झारखंड के प्रचलित नेताओं में से एक हैं और झारखंड मुक्ति मोर्चा के सुप्रीमो हैं। अलग झारखंड राज्य बनने के बाद BabulalMarandi पहले मुख्यमंत्री बने, लेकिन जनजातीय गौरव महोत्सव में BabulalMarandi को तो बुलाया गया, लेकिन ShibuSoren को अहमियत नहीं दी गई। हम यह बताते चलें कि राज्य के मुख्यमंत्री HemantSoren खूंटी में आयोजित जनजातीय महोत्सव कार्यक्रम में प्रधानमंत्री की बगल में बैठे थे और उन्होंने मंच साझा किया और खुद मुख्यमंत्री HemantSoren जो झारखंड मुक्ति मोर्चा से बिलोंग करते हैं, उन्होंने कहा कि यह पहला अवसर है कि कोई भी प्रधानमंत्री बिरसा मुंडा की जन्म स्थली उलीहातू जाकर वहां के लोगों से मुलाकात की और उन्होंने प्रधानमंत्री के झारखंड आगमन को एक अच्छा न्यूज़ बताया।
जबकि ठीक उसके उलट जो है पार्टी के प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य जो हैं अनर्गल बातें कर रहे हैं और प्रधानमंत्री सरीखे एक कॉन्स्टिट्यूशनल पद को धारित करने वाले व्यक्ति पर आरोप लगा रहे हैं। अब जनता खुद तय करे कि यहाँ पर जो रूलिंग पार्टी है JMM, कांग्रेस और आरजेडी और विपक्षी दल भाजपा के बीच में जो अंदरूनी लड़ाई चल रही है उसके क्या मायने हैं, प्रधानमंत्री का आना क्यों ज़रूरी था, इससे क्या राजनीतिक लाभ किसको मिला, यह आने वाला समय बताएगा। तब तक के लिए जोहार, नमस्कार।
आधा दिन राज्य प्रधानमंत्री के पीछे लगा रहे। पहले तो सुनते थे कि गवर्नेंस को डिस्टेबल करने के लिए आईटी आती थी, सीबीआई आती थी, ईडी को लगाया जाता था। अब तक गवर्नेंस को डिस्टेबल करने के लिए PM भी लग गए कि मेरा भी चेहरा रहना चाहिए, क्योंकि मध्य प्रदेश में तो जनजाति इलाके में जाकर आप चुनाव प्रचार कर नहीं सकते, मिजोरम जा नहीं सकते, तो बगल के राज्य को चुन लो, क्योंकि मध्य प्रदेश में भी गोंड है, हमारे यहां पर भी गोंड है, मध्य प्रदेश में भी भूमिज है, हमारे यहां पर भी भूमिज है, मध्य प्रदेश में भी खैरवार है, हमारे यहां पर भी खैरवार है, छत्तीसगढ़ का भी यही स्थिति है।